हेलो स्टुडेंट्स अपने कुल यूटुब चनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंद सिंग राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास 7 एकलवे बेच का लेक्चर नपर 4 लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक र करने वाले को हैं कैसे कंपेर किया जाता है कि क्यूंसा इकौंसा लोगा होगा मेनिंग जानते होगे इस साइड ऑपन वाला पार्ट क्यों होता बीटर होता है और जिस साइड प्लोगते प्लोसाइड होगा कि कि इस साइब पाट क्या होता है समय समझ में रगकरू का ने तो हमारे सटार में कि पड़ना सिखना हैung सब्सक्राइब हो दिशन के बारे में डाओ चुकvemए कंपर तरीकले करने का सिखेंगा यहाँ पर हम दो major तरीके सेखने वाले हैं एक तरीका होगा जो shortcut method होगा अगर आप लोगोंको केवल आसवर ही निकालना है तो आप इस method को follow कर सबते हो अगर आप लोगोंको proper तरीके से करना है तो proper तरीके का भी एक method यहाँब पर सिखने वाले हैं तो चलिए सुरू करते हैं तो देखिए तो देखिए वारे को जैसे मान दो कि हमारे पास दो फ्रेक्शन्स है एक A by B, C by D A by T और C by D में क्या है A कुछ भी हो सकता B कुछ भी हो सकता C और D कुछ भी हो सकता positive का कोई भी number हो सकता है और एक jumper जैसे हैं यहां पर 3 by 5, 2 by 7 तो यहां पे A की जग़े पे कितना है 3 थी देख़ा पे 5 एक द तो है दा ग्यवारे बाद का का utilizz कंप्यर करते extend इитесь स्वúde कि फ्रेक्शन बढ़ या फ्रेक्शन चट्रिए अब क्यसे पाता चला हो कि उसको को सकरें समण तो हम यहाँ ही जो में beth खो लो परते हम स्मस्क्रमाइ बोले स्मस्कार्ण के दिगाइटो तो पहले शॉत पहले यह पार्ट पहले बात को्रीगे और उसके बाद में क्रांगे इस को तो देखो, 3 को 6 से multiply करेंगे, 4 को 5 से multiply करेंगे इसी चीज़ को क्या बला जाता है, close multiplication बोला जाता है I hope आप लोगों को ये बात समझ में आगे दो अब मैंने क्या बोला कि ये वाला friction बड़ा है, ये वाला friction छोगा है ये तभी possible होगा, जब इन दोनों का multiplication बड़ा हो यानि A multiply D, A D बोल सकते हैं, बीच में multiply हैं आप लोगों को जहाँ डखना है, यहाँ पर A और D लिखावा है इसका मतलब है A multiply D, ये जोटी-जोटी चीज़े हैं याँ जाओ तो sign में लिख सकते हो, इनको फिर मैं यहाँ से मिटा दूँआ, तो देखो अगर A और D का multiply greater है, किससे? B और C के multiply से तो हम बोलेंगे कि ये वाला friction बड़ा होगा, ये वाला friction छोटा होगा अच्छे से समझ पारे होगा, तो देखो इसको देखो तो इन दोनों का multiply कितना आ रहा है, 18, इन दोनों का multiply आ रहा है, 20, तो किस side वाले का multiply बड़ा आ रहा है, इस side वाले का multiply बड़ा आ रहा है, मतलब ये वाला friction यहाँ क्या होगा, creator होगा, तो I hope आप लोगों को ये चीज़ रच्छे से समझ में, आगे हो कि तो यहाँ करना है, तो हमें क्या करना है, इन को आपस में multiply करना है, प्रोस, और इसको इसको लिखना है, धानक यह start बना लो, कि पहले इधर वाले को लिखना है, 3, 7, 21, 5, 2, 10, 21, क्या होता है, बड़ा होता है, तो हम बोल सकते है, कि ये वाला जो friction है हमारा, ये क्या होगा, greater होगा, किस से, इस होगा, आप लोगों को ये चीज़ समझ में आगे होगी, तो कभी भी दो friction देरे में है, हमें क्या करना है, प्रोस multiply करना है, इसको इसने multiply करना है, और इसको इसने multiply करना है, पहले इसको इधर की तरफ वाले को लिखना है, इन दोनों का multiply पहले लिखना है, left hand side में, और इन द दोनों को मल्टिप्लाइश से इस साइड वाला पार्ट का मल्टिप्लाइश करने करने पर नहीं पर बड़ा वहाला रीक्षन भी क्या बड़ा, इस एक तापन से पॉलेगे कि इस साइड वाला पार्ट ग्रेटर होगा, यहां पर यह वाला फ्रेक्शन कंः होगा, तो महीं है निकि बड़ा होगा. आपने को ये चीज समझ में आगे जो कि अब इक्व नम करो कि जब इन दोनों का तो हम बोलेंगे कि यह दोनों के दोनों जो फ्रेक्शन से यह भी आपस में क्या होंगे, इक्वल होंगे, आप आप लोगों को यह बात पर से समझ में आ गही होगी, अब यहां पे इसके उपर हम दो क्योंस भी कर लेतें, इस में आपसे सोटकर में आपसे यह फिर हम बोल सकते हैं, क्रोस मल्टिप्लिकेशन में तो देखो, इसको हम करके देखते हैं, तो सिंपल क्या करेंगे, थ्रिय एपॉन फाइव, फाइव अपॉन एट और यहां पे जोभी काम कर दे हो ना उसको लिखोगे, यहां लिखो कहें, बाइक, क्रोस मल्टिप्लिकेशन, मल्टिप्लिकेशन, क्या होगा, पहले इसको मल्टिप्लाई कर दा है, यह दिमाग भी पीठा दो, पहले इसको लिए कर दा, यह 24 आएगा, यहां मैं प्रोपर दिख देता हूं एट को 3 से मल्टिप्लाई करोगी पिर यहां पर 5 को 5 से करते हैं इधर 24 आ रहा है इधर 25 25 क्या होता है 24 से ग्रेटर होता है तो किस साइड ओला पार्ट ग्रेटर होता है तो बोल सकते हैं किसको कि 3 अपॉन 5 क्या है किस से 5 अपॉन 8 से समझ में आ गए भी सिमिलाल ऐसा ही केस्टन यहां है तो इसको इस से मल्टिप्लाई करते हैं तो पहले 24 को 9 से मल्टिप्लाई कर लेते हैं और 16 को 13 से मल्टिप्लाई करते हैं जब इसको इस से मल्टिप्लाई करेंगे तो 17 एट आएगा केली कितना आएगा 7 आएगा 13 को 1 से करेंगे तो 201 तो यहां पर ग्रेटर कौन सा है 216 216 वाला पाट ग्रेटर है तो बोल देंगे कि यह वाला जो फ्रेक्शन होगा यह क्या होगा ग्रेटर होगा तो हम बोल सकते हैं 9 अपॉन 16 ग्रेटर देन 13 अपॉन 24 आपने को को यह दोनो एक्जामपल अच्छे से समझ में आगे होग समझने की कोशिछ करते कि भाई इसको कैसे और कैसे कर सकते इसके बाद में देखते किसका क्या रूल बन जाता रूल को लिख लिए आईसा होगा तो ऐसा करना पड़ेगा और इसके बाद में इसके दो-तिन एक टाइक और नेक्स याइपके तो पहले देखो when denominators are equal denominators equal तो अगर आप लोगों कोई याद हो जब denominators equal होते हैं तो ऐसे fractions क्या बोलते हैं like fractions बोलते हैं तो like fractions को compare कैसे करें तो इसको देखाएंगे example के दूरू में समझाने की कोशिस करता हूँ यहाँ दान से notice करना देखो यहाँ 20 है upon 5 यहाँ 10 upon 5 यहाँ 5 upon 5 यह मैंने 3 numbers बनाया है तीकर सिंपल समझाने के लिए 3 fractions बना दिया हैं आप लोगों के लिए और 3 fractions क्या है like fractions है क्यों क्यों क्योंकि तीनों की denominators कितने हैं same है यादि कि 5 अब देखो इसको थोड़ा सा solve भी उप कर सकते हैं लोग 5 से 20 को divide करें तो 4 time divide होगा यह 2 time divide होगा यह 1 time divide होगा बतल इसका एक्चों में result कितना आएगा 4 इसका आएगा 2 इसका 1 तो यहाँ देखो 4 greater है 2 2 से और 2 greater है 1 से यह चीज़ आए होप आप लोगों को समझ में आगे आएगा लुड खूब अब यहाँ यह चीज़ समंदे के बाद में हम notice कर पार रहे होगे जब में denominator क्या है इक्वल है तो जिसका नूमेरेटर बढ़ा है उसका result है तो रिजन्ट लिए देखो इसका कंटी है तो इसका result 4 ऑल इसका इससे कम है तो इसका result और भी कमार है, तो हम यहां से यह चीज़, conclusion निकाल सकते हैं, कि अगर fractions के अंदर क्या हो, denominator equal हो, तो जिसका numerator greater होगा, वह वाला fraction भी क्या हो जाएगा, greater हो जाएगा, आप लोगों को यह बात अच्छे से समझ में आगए होगी, इसी चीज़ को मैं लिख भी देता हूँ, तो लिखने के लिए मैं बहुत देता हूँ, जिसका, भाई यहां में हमारे को पता है, denominator तो क्या है, equal है, हमें के बहुत numerator को देता है, तो जिसका numerator, greater होगा, greater होगा, वो fraction यह बहुत fraction, भी greater होगा, यह मैं के बहुत समझाने के परपत से लिख रहा हूँ, आप लोग इसी लेंग्वेज में लिख लेना, हिंदी इंग्लिस मिक्स में, आप लोगों को समझ में आना चाहिए, यह जरूँ है, बहुत fraction भी greater होगा, आप लोगों को इसी समझ में आगे हैं कि, अब जर से लेखो, 21 upon 13 दियागा है, और 17 upon 13 दियागा है, तो अब बताना है कुन सा greater है, कुन सा smaller है, तो देखो, दोनों के denominator 13 सेम है, तो जिसका numerator क्या होगा, ग्रेटर होगा, वो फ्रेक्शन भी greater होगा, तो हम बोल सकते हैं, इसका numerator है, यहां पर 21 upon 13 भी greater होगा, किससे है, 17 upon 13 से, I hope आप लोगों को समझ में आगए होगी, इससे भी आप अच्छे से note कर लेना, समझ कर, अब अगला देखो, कि अब जिसका opposite case हो, यहां तो denominator equal हो तो क्या करेगी, तो इसको भी एक्जांपर से समझने की कोशिश करते हैं, तो देखो, जैसे यहां पर मैं एक्जांपर मालने तो 20 है, तो देखो, यहां 1 से डिवाइड किया, तूसे यहां मतलब 20 upon 2 है, 20 upon 4 है, 20 upon 5 है, 20 upon 10 है, 20 upon 20, तो देखो, यहां पर सब के, क्या है, denominator से अलग अलगा, लेकिन numerator क्या है, equal दिखे हो, आप लोगों कोई example में ने लिखा है, इसका meaning, एक्चल में समझ में आगया होगा, कि हम क्या करना चाहते है, कि numerator सीक्वल है, तो compare करना चाहते है, लेकिन अब हम देखते हैं कि कौन सा बढ़ा होगा, कौन सा छोटा होगा, यह कैसे बनाए, तो यहां हमने रूल बना लिया, कि जिसका numerator greater, अगर denominator सीक्वल है तो, तो वह वा करेंगे, 4 time होगा, 10 से divide करेंगे, 2 time होगा 20 को, 20 को 20 से divide करेंगे, 1 time होगा, तो यहां देखो, यह वाले results, क्या हो रहे है, छोटे हो रहे है, सब्सक्राइब, 10, 5, 4, 2, 1, अब आप अगर अच्छे से चीदियों को observe करने हो, तो आप notice कर पा रहे होगे, कि यहां क्या हो रहे दिनोमिनेटर की value क्या हो रहे है, increase हो रहे है, तो जो उसका result आ रहा है, वो धिरे-दिरे क्या हो रहे है, कम हो रहे है, तो जब दिनोमिनेटर सबसे चोटा था, यानि 1 था, तो उसका result आ है, वो कितना है, 20, जो सबसे बड़ा निकल के आ रहे है, फिर दिनोमिनेटर की value को ह हमें बढ़ाया तो यानि कि जो हांसर इसका वेडियो है वो छोटी निकल के आ रही तो मतलब यह उल्टा होगा यान कि जिसका डिनॉमिनेटर बढ़ा होगा वह वाला फ्रेक्शन क्या हो जाएगा छोटा हो जाएगा आई होप आप लोगो कोई बात अच्छा से समझ में आग है वह फ्रेक्शन है येज है घ्रेंटर होगा है हो अफ्लेजिए को इसका डिनॉमिनेका ग्यों हो इसका हो चोटा है तो यहांं पर इक देखो शेबन क्या चोटा हे इससे है नाइन से तो जिसका डिनोमिनेटर छोटा है वह अला फ्रिक्शन क्या होगा ग्रेटर निकल के आएगा तो हम भोल सकते हैं कि 13 अपोन 7 क्या है ग्रेटर है किससे 13 अपोन 9 से आप लोगों कोई चीस समझ में आगई होगी नेक्स ट्राइट में हम यह देखने वाला है कि जब डिनोमिनेटर दोनों डिफरेंट हो तो हम उनको कैसे सोल पर सकते तो इसको आप अच्छे से वीडियो को पोच करकर नोट कर दूज़ें अब हम देखते हैं कि जब किसी भी फ्रेक्शन का न्यूमिनेटर और दोनों ही क्या हो डिफरेंट हो तो उस वाले केस में हम उनको कंपेर कैसे करेंगे तो देखिए इसके लिए हमारे को फोलो करना है वो रूल यह है वह अगर हम लोग क्या करें कैसे भी करके किसी भी मैथ इसकि हना मिना लें और जो फोलो करके या जो भी अपने अभी तक सीखा है उसकी हल जब करें बेंजाबिटर को करेंगे और इसके वी बेंपने ने ने करें लिक चेंता था यहां। धुल बनाने की क्या हुँद सब्सक्रिगिए, जरते हुद सबसेले काम करता है। हम सकते नीचे ब्लेटर को इस दोनों की बना देगी जैसे अफोन एक्वल में इस सोल करना यह थो तो है इसको फूटा-प्र गणोटास कर दे तो हम 15 लेकल और फिक्तिन अब्र है सेम बनाना है तो मैं क्या करता हूँ सबसे पहले स्टेप में LCM of 5,15 जब आप लोग इनका LCM लोगे तो कितना निकल के आएगा 15 क्योंकि 15 वही सबसे छोटा नमबर है जिसमें 5 से भी डिवाइड हो रहा है 15 से भी डिवाइड हो रहा है इससे छोटा कोई पी नमबर नहीं होगा तो यही सबसे छोटा नमबर है तो मैं LCM निकाल लिया इस सेकेंड स्टेप में क्या पढ़ना है का अब बोध फ्रेक्शंस इंटू लाइट फ्रेक्शंस क्या होता है दोनों के ट्रेuks इंट है लाइक ट्रेक्शंस को इक्री बाराई दोनु करें लाइक फैंडwać शिल इंग टिर यूमिनेटर कि हैविं और लिस्यूंटार गॉस्टा क्या है आज पुरा एकसेश्यक्राब ये घशिशक्वराइब क्या है ना है पहरी गेरिक्स तो यहां पर यहां पर यहां कितना है 15 अभी हमें दोनों को लाइक बनाने का मतलब है दोनों के डिनोमिनेटर को इक्वल करना है अब किसके इक्वल करना है तो हमने बोला है कि किसके इक्वल करना है एलसे के इक्वल करना है तो कैसे करें तो इसके लिए हमने इसका नाम था इक्वेलेंट फ्रेक्शन उसमें क्या होता था अगर हम नूमिनेटर दोनों को सेम नंबर से मल्टिप्लाई कर दें तो कोई भी फ इसको 15 कैसे बना सकते, तो हो समझे, तो इसको हम क्या कर सकते, उपर भी 3 से multiply कर दे, वो नीचे भी क्या कर दे, 3 से multiply कर दे, तो कोई fraction में कोई परक नहीं पड़ेगा, एक नया friction मन जाएगा, वो इसके भी क्या होगा, equal होगा, तो 3, 3, 4, 9 होगा, और नीचे कितना होगा, 15, औ और आप चाओ तो इसको भी क्या कर दो, वेसे था 15 अल्रेटी बना होगा है, लेकिन प्रोपर तरीके से लिखना हो, तो क्या कर दो, 1 से multiply कर दो, कोई परक नहीं पड़ेगा, 4 upon 15, तो अब ये दोनों की तोनों क्या बन चुके हैं, like fractions बन चुके हैं, जिनका denominators क्या हैं, equal है और जब denominator गल हो जाता है, तो हम क्या करते है, numerator को compare करते है, स्टेप 3 में क्या करेंगे हम, हम यहां लिखते हैं, compare numerators, compare numerators, तो numerator को compare करना है, हम अल्यक्टी बढ़ चुके हैं जब denominator सीपर होते हैं, जिसका numerator greater होगा, वहला fraction भी क्या होगा, greater होगा, तो यहां देखो, 9 upon 15 में, 9 हम बोल सकते हैं 9 upon 15 क्या होगा ग्रेटर होगा किससे 4 upon 15 से आप लोगों कोई चीज समझ में आ गया है इसके साथ ही हम यह भी बोल सकते है और इसनल फोम में लिखना हो तो इसनल फोम में क्या था 3 upon 5 था 9 upon 15 एक्चल में कितना था 3 upon 5 तो 3 upon 5 क्या हुआ कि रेटर होगा किससा 4 upon 15 से तो हमारा final result क्या आ गया यह आ गया I hope अदो लोगों को यह भी समझ में आ गया हुगा अब हम क्या कर्ने वाले हैं हमारा एक τοपी कोल है, अभी तक हमने क्या किया, 2-2 fractions को compare करना सीखा, अब हम क्या करने वाले हैं, 2 से ज्यादा fractions को compare कैसे करे, इक्षल में, 2 से ज्यादा fractions को compare करने का मतलब है, कि उन fractions को ascending, या फिर descending order में arrange करना, यानि कि, smallest से greater, मतलब smallest से greatest, देस्ट या फिर एपीड़ेश्ट से स्मॉलेश्ट वाले ऊडर में अरेंज करना तो उस उसको हम कैसे करेंगे तो यहां दे देख्था है तोμέं़ism method of comparing प्रोपी का नाम है method of comparing more than two fraction तो दो से ज्यादा fixations को कैसे compare किया जाता है इसको हम ऐसे भी बह सकते ascending and descending order of friction तो friction को ascending and descending order में कैसे arrange किया जाता है तो देखो ascending order का मतलब होता है smallest to greatest और जो descending order का मतलब होता है greatest to smallest I hope आप लोगों कोई चीज़ पता होगी पहले से आप लोगों कभी ने कभी पहले बढ़ा हुआ होगा बच्पन में 3rd, 4th, 5th किलास में कभी ने कभी आया हुआ होगा अब ये तो चलो ठीक है लेकिन हमारे को करना कैसे है वहीं हमने टोपिका मीनिंग समझ लिया कि हमारे को जो भी 3-4 friction येतने भी दिये होगे उनको क्या करना है ascending या descending order में अलेंज करना है लेकिन करेंगे कैसे तो उसके लिए जो प्रोसीजर को लो कोना है वो similar ऐसा ही प्रोसीजर तो हमें सबसे परें क्या करना पड़ेगा find the LCM of the denominators of the given fractions जो भी fractions given है उनके denominators का LCM ले लो यहां भी हमने क्या किया था LCM लिया था उसके बाद में क्या करो सभी fractions के denominators को like बनाया था और सबका denominator किसके बराबर बना दिया था LCM के बराबर यहां भी यही काम करना है convert all the given fractions into like fractions each having LCM as denominator बतब हमारे को इन सभी fractions को like बनाना है और सभी fractions का जो denominator है वो क्या होना चाहिए LCM के बराबर होना चाहिए I hope आप लोगों को यह दोनों का meaning समझ में आजया होगा अब यहां मैंने एक example लिखा है मैं आप लोगों के लिए लिए लिखते को यहां मैंने क्यासा लिखा है arrange the fractions 2 upon 5,3 upon 10,9 upon 14,16 upon 35 is in ascending order मतलब कि ascending का क्या मतलब हो गया मैं हमारे को smallest to greatest order में क्या करना है इसको arrange करना है I hope आप लोगों का meaning समझ में आजया होगा एक काम करता है पहले step 1 और step 2 को कर लेते हैं फिर step 3 पे आते हैं यहां है step 3 तो देखो step 1 में क्या करना था हमारे को LCM लेना था सभी के denominators का तो हम LCM ले लेते हैं यहां क्या होगा LCM of 5,10,14,35 तो मैं आप लोगों को यह चीज़ी अलरी बता चुका हूँ कि जब भी LCM निकालना हो तो इसका एक सोट तरीका है सबसे बड़े वाले नमबर को पिक कर लो पहला है फिर यह देखो क्या इस सबसे बड़े वाले नमबर में इस तीनों से डिवाइड हो रहा है क्या 5 से डिवाइड होता है 10 से नहीं होता 14 से नहीं होता 35 से तो होता है मतला इन तीनों का इन चारों का क्या होगा एलस्य होगा इन से होने मैं से क्या होगा तो पहले आगने वाले को पिप कर के देख तो देखें जिसके अंदर इन 4 से क्या कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, तो 70 क्या हो गया हैं इन सब का lcm हो गया, आप चाहो तो proper तरीके से भी लेकर देख सकते हूं, जो आप लोगोंने बदमण में सीख लगा होगा, इस तरीके से 4 को लिख कर, तो आप उससे भी लेकर देखने हैं सब्सक्राइब कितना होगा 70 होगा अब हमारा मेजर क्या है कि सभी फेक्शन को क्या करना है और सभी के डिनोमिनेटर को क्या बनाना है सब्सक्राइब किसे इक्राइब करना इसके क्या क्या चाहता है और सब्सक्राइब किसे इसाने की बनाना है ऐसे ही 3 upon 10 है इसके 10 को हमें क्या बनाना है? 70 बनाना है इसके अलावा 9 upon 14 है तो इस 14 को हमें 70 बनाना है इसके अलावा 13 16 upon 35 है तो इस 35 को हमें 70 बनाना है तो जैसे ही 70 बनेंगे तो तीनों क्या हो जाएंगे? light fractions बन जाएंगे सब्सक्राइब को सेवंटी बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा 14 से मल्टिप्लाइब करना पड़ेगा तब हमें प्रेक्शन को नहीं बदलना है उसी के बराबर आना चाहिए बस हमें डिनोमिडेटर को क्या कर देना है सबको इसे बराबर यादी 70 के बराबर बना देना तो यहां देखो इसको इससरफ मल्टिप्लाइब करोगे 28 आए अब 10 को सेवंटी बनाने के लिए 7 से मल्टिप्लाइब करना पड़ेगा सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो यहां भी क्या करना पड़ेगा तो यह कितना हो जाएगा सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो यहां हो जाएगा 32 अब हम एक टोपिक पड़ चुके हैं कि जब यहीं होता है और जिसका यहां और तो यहां दो आगखो 28 अपॉन 70 21 अपॉन 70 45 अपॉन 70 और 32 अपॉन 70 अब यहां क्या है सबके डिनोमिनेटर्स तो इकल इकल है तो निमेडेटर्स को गंपेंट तरहेंगे तो निमेडेटर्स के देखो हमें क्या कौन से उर्ण मेरेंज करना था असेंडिंग बना तो तब सबसे चोटे वाले वो सबसे पहले लिखेंगे तो सबसे चोटा निमेडेटर्स यह है तो यह फ्रेक्शन सबसे चोटा होगा यानिकि 21 अपॉन 70 सबसे चोटा होगा फिर उससे गिरेटर क्या होगा 28 अपॉन 70 फिर उससे गिरेटर क्या होगा लेकिन हमें इसको यहीं नहीं चोड़ना है हमारा ओरिशनल जो क्यास्टन था वह यह था हमने फ्रेक्शन को कनवर्ट करके यह बनाया था तो हमें इसी फोर्म में लिखना पड़े हैं तो देखो ट्वंटी बन अपॉन सेवन्टी एक चुल में किसका रिजॉर्ट था 3 दो फिर ट्वंटी आपोन सेवन्टी सेकें नमर प्यारत वो किसका रिजॉर्टा किसके इक्वेलंट था टुब फ्यंट नाइन आपोन 40 तो हमारा जे फाइनल जाएगा वह यह हो जाएगा आप लोगों को यह समझे आगए इसे वीडियो को पोच कीजिए अच्छे से समझ कर इसको नोट कर लिए मैं इसके उपर दो क्यों सब्सक्राइब करके देख लें करते हैं कर निकाल वह तो बेखता है जो भी आप लोगों का लिचल आता है वह पशुमेंट करके बता उसको सबसे पहले लिखना है तो greatest to smallest इस form में क्या करना है convert करना है तो देखें सबसे पहले step हमारे को क्या follow कर दीए step 1 के अंतर सब का LCM लेना है तो LCM का मेंने तरीका आप लोगों को बता दिया है कि यह 15 सबसे बढ़ा उपर है दो पहले 15 को पिक करो 15 में 5 से निवाइड होता है 15 से होता है लेकि 10 से और 6 से नहीं होता ह differ तो पर मतलब 50 के और coupon की पर रहा आगे बादूर दो 30 ऑं 30 को 20 10 से बहां होता है 15 से होता है 6 से होता है 5 से होता है तो 30 के आ जाए plastic सब्सक्राइब करना होगा तो देखो क्या होगा यहां हमें इसको टैन को थर्टी बनाना है तो टैन को थर्टी बनाने के लिए सब्सक्राइब करना पड़ेगा तो तो सब्सक्राइब करना हो जाए तो सब्सक्राइब करना होगा तो एक बात करें इसे लेवन अपून 6 को तो 6 को 30 बनाने के लिए 5 से multiply करना पड़ेगा तो numerator को भी 5 से multiply करना पड़ेगा 11 5 चा 55 I hope आप लोगों को इसी समझ में आ रही होगी 1 upon 5 तो यह 5 को 30 बनाना है तो 30 बनाने के लिए 6 से multiply करना पड़ेगा तो 1 को भी 6 से multiply करना पड़ेगा तो इका बन जाएगा 6 upon 30 I hope आप लोगों को यह step second समझ में आगी होगी और जब एक बाद यह step second हो जाती है उसके बाद में क्या करना होता है numerator को compare करेंगे क्योंकि सबके denominator तो क्या है equal है तो देखो numerator को compare करके हमें किस order में इसना है descending model greatest नो सबसे पहले तो जिसका numerator सबसे बड़ा वह वाला fraction सबसे बड़ा हम बोलें कि 55 upon 30 यह सबसे क्या होगा बड़ा होगा फिर उसके छोटा कौन सा होगा यह होगा 14 upon 30 फिर उसके छोटा क्या होगा 9 upon 30 फिर उसके छोटा क्या होगा 6 upon 30 तो यह बढ़ गया हमारा descending order वाला arrangement लेकिन हमारे को इस answer को अभी तब यहीं इसा ही नहीं लिखना है एक्चल में क्या है हमारे जो fractions थे वो यह नहीं थे हमारे पास जो fractions थे वो यह थे अब इस form में लिखना है तो यह जो 55 upon 30 है वो एक्चल में कितना था 11 upon 6 यह सबसे बढ़ा होगा फिर 14 upon 30 यह कितना है 7 upon 15 यह उससे चोटा होगा फिर 9 upon 30 वो कितना है स्थोरी हाँ 9 upon 30 है वो कितना होगा किसके बढ़ार होगा 3 upon 10 के और उसके बाद के सबसे चोटा कुंसा है 6 upon 30 जो किसके बढ़ाब है 1 upon 5 के तो यह क्या होगा हमारा final result हो जाएगा अगर अभी तक आप लोगों ने इस से पहले के लेक्छर को नहीं देखा है तो पहले इससे पहले की लेक्चर्स को जाके देखिए जिससे कि आप लोगों को कौन से प्रच्छे से किलियर हो जायागा और इसके बाद में इस लेक्चर को देखना स्टार्ट कीजिए तो तब तक के लिए थैंक यू